सर दर्द तो हर ही लोग जानते होंगे। अगर वो सर में दर्द है तो वो सर दर्द है। लेकिन अगर हम लोग साइंटिफिक भाषा में बात करें तो हर एक दर्द जो हमारी भौं के ऊपर होता है या पीछे खोपड़ी तक होता है, गर्दन और खोपड़ी के ज्वाइंट तक होता है, उसको हम लोग सर दर्द मानते हैं। दो तरह के सर दर्द होते हैं। एक तो सर दर्द बिना कारण के होता है, जो कि प्राय हम सभी को होता है। हम ज़्यादा थक जाते हैं, बोर हो जाते हैं या ज़्यादा तनाव में आ जाते हैं तो सर दर्द होने लगता है। लेकिन उसके भी कई तरह होते हैं और वो ज़्यादा कॉमन है, उसको हम लोग प्राइमरी headache बोलते हैं। एक सेकेंडरी headache होते हैं जो कि किसी कारण से होते हैं, जो दिमाग की बीमारी की वजह से होते हैं। वो ज़्यादा नहीं होते लेकिन बहुत ख़तरनाक होते हैं। इसलिए जब भी हम लोग सर दर्द का बात करते हैं तो हमेशा ये देखते हैं कहीं हमें किसी कारण से तो सर दर्द नहीं हो रहा है। जो मुख्य कारण सर दर्द का होता है वो दिमाग में ब्लीडिंग होना या खून का स्राव होना, जिसको कि हम लोग सब अरेक्नॉइड हेमरेज कहते हैं, जो कि खून की नलियों के फटने की से वजह होता है। दूसरा जो होता है सबसे कॉमन होता है वो होता है मस्तिष्क ज्वर या मेनिंजाइटिस। अगर ब्रेन में कोई इन्फेक्शन होगा तो जो है हमें सर दर्द होता है और वो भी ख़तरनाक और जानलेवा हो सकता है। तो ये दो मुख्य ऐसे सर दर्द हैं जिस पे कि हम लोग हमेशा हमको ध्यान रखना चाहिए कि कहीं ऐसा सर दर्द तो नहीं है जो कि हमें ख़तरनाक और जानलेवा है। क्योंकि जो रूटीन वाला दर्द होता है ज़्यादातर एक दफ़ा हम खाते हैं ठीक हो जाता है, उसके लिए हमें बहुत ज़्यादा चिंता की आवश्यकता नहीं होती। लेकिन अगर वो भी बार बार हो रहा है और हमारे जीवन शैली को प्रभावित कर रहा है तो इसका मतलब कि हमें ज़रूर डॉक्टर से राय लेनी चाहिए। आपको जानकर ताजुब होगा कि जो दिमाग है वो मस्तिष्क एक खोपड़ी के अंदर रहता है और उस दिमाग से ही सारी चीज़ें हम महसूस करते हैं, चाहे खुशी हो, चाहे दुख हो, या चिढ़ना हो, या किसी से लड़ने की बात हो, या क्रोध हो। लेकिन उस दिमाग को ईश्वर ने कोई ऐसी शक्ति नहीं दी कि उसको दर्द हो। तो अगर आप दिमाग को काटेंगे भी तब भी उसको कोई दर्द नहीं होगा, व्यक्ति को दर्द नहीं होता। लेकिन उसके चारों ओर जो उसके कवरिंग है, अगर आप बाल के नीचे देखें तो चमड़ी है, उसके नीचे मांस, उसका मांस का टुकड़ा है, फिर खोपड़ी है, खोपड़ी के ऊपर कवर है, दिमाग के ऊपर कवर है, और दिमाग के अंदर जो खून की नलियाँ ले जाने वाली है उनकी जो कवरिंग है, या दिमाग से कुछ ऐसी नसें निकलती जिसको हम लोग क्रेनियल नर्व्स बोलते हैं। अगर इनमें कोई में भी खिंचाव या तनाव होगा तो व्यक्ति को सरदर्द हो सकता है। तो जो सरदर्द मुख्य कारण ये होता है कि अगर इन अंगों पर कोई भी खिंचाव या तनाव बढ़ेगा तो व्यक्ति को सरदर्द हो जाता है।
सिर दर्द का लक्षण तो दर्द ही है। जैसा दर्द किसी और अंग में होता है वैसा ही दर्द होता है, लेकिन जिस कारण से सर दर्द होता है उसके लक्षण अलग अलग। जो मैंने बताया कि जिसको हम लोग प्राइमरी headache होते हैं, जिसमें कि कोई कारण नहीं होता, उसमें जो सबसे कॉमन होता है वो कॉमन Migraine होता है, जिसको कि हम लोग अधकपारी या अधसीसी बोलते हैं, जो आधे सर में होता है। उस दर्द में व्यक्ति को दर्द होता है जो धीरे धीरे बढ़ता है और काफ़ी गंभीर हो जाता है। उसके साथ उसको आँख की रोशनी में या सुनने में उससे चिढ़ होती है और उसको उल्टी शुरू हो जाती है। उसी तरह दूसरा तरह का headache होता है जिसको हम लोग क्लस्टर हेडेक बोलते हैं, जिसमें कि व्यक्ति को बहुत तेज़ सर दर्द होता है और आँख से पानी निकलने लगता है, आंखें लाल हो जाती हैं और प्रायः व्यक्ति को रात की नींद से उठा करके वो भीषण दर्द होता है। तो अलग अलग प्रकार के जो सर दर्द हैं उनको अलग अलग लक्षण होते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें जो सबसे सामान्य है वो व्यक्ति को हमेशा याद रखनी चाहिए। अगर आपको सिर्फ सर दर्द हो रहा है और सर दर्द ऐसा है जो जीवन में पहली बार हुआ है, तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अगर सर दर्द हो रहा है और उसके साथ साथ आपको उल्टी भी लग रही है, तब भी आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अगर सर दर्द के साथ आपको बुखार हो रहा है तो तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अगर सर दर्द हो रहा है और आपका ब्लड प्रेशर अधिक है तो फिर तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। तो ये ऐसे लक्षण हैं जो खतरे की हम लोग रेड फ्लैग बोलते हैं या खतरे की घंटी बोलेंगे। इसको अगर है सर दर्द के साथ तो इसका मतलब कि हमें तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए, न कि हम जिसको ओवर the counter drug कहते हैं कि सेरिडॉन खा लिया या कोई दर्द की दवा खा लिया, वो उचित नहीं होगा, क्योंकि ये दर्द गंभीर हो सकता है। सर दर्द का इलाज उनके कारण पर निर्भर करता है। सेकेंडरी headache सबसे खतरनाक होते हैं, तो अगर वो सेकेंडरी headache है जिसका सबसे बड़ा कारण ब्रेन का हेमरेज है, तो उसका तुरंत सीटी स्कैन से उसका पता करना चाहिए और उसके कारण के हिसाब से उसका इलाज होता है। उसी तरह अगर मस्तिष्क ज्वर है या मेनिंजाइटिस है तो उसका इलाज होना चाहिए। अगर कोई और कारण है सर का ब्लड प्रेशर के अधिक होने से या दिमाग में जो खून लौटाने वाली नलियां हैं जिसको वीनस sinus हम लोग बोलते हैं, अगर उसकी वजह से है तो उसका इलाज होना चाहिए, या ब्रेन ट्यूमर है तो उसका इलाज होना चाहिए। तो ये जो चीज़ें हैं जो सेकेंडरी headache कहते हैं, उनका हम लोग को इलाज बहुत ही लग के करना चाहिए और तब तक करना चाहिए जब तक कि उसका पूरा कारण दूर ना हो। जो प्राइमरी headache है जिसमें कि जैसे Migraine मैंने बताया या क्लस्टर हेडेक है, उसमें हम लोग दो तरह की दवाएं देते हैं। एक दवाएं ऐसी है जो कि अटैक के समय होती हैं, वो बहुत अच्छी दवाएं आजकल आ गई हैं जो कि अटैक के समय देते हैं और उसको हम लोग करते हैं। और कुछ दवाएं ऐसी हैं कि उन अटैक्स को रोकती हैं, तो वो भी बहुत अच्छी है। और कई तरह की दवाएं हैं जो कि हम लोग रोगी के हिसाब से देते हैं, जिससे कि वो उसकी जो फ्रीक्वेंसी है, जैसे उस किसी व्यक्ति को महीने में 5 बार हो रहा है, 6 बार हो रहा है, तो वो 2 महीने या 3 महीने में एक बार होता है। क्योंकि जैसा मैंने बताया कि Migraine का ट्रिगर, अगर वो ट्रिगर एक स्टेप से आगे चला गया तो व्यक्ति को सरदर्द हो जाएगा, लेकिन अगर वो कंट्रोल है तो उसको हम लोग रोकने का करते हैं। उसी तरह क्लस्टर headache का है। Migraine के और भी बहुत सारे नए नए इलाज आए हैं जिसको हम लोग स्टिमुलेशन टेक्निक बोलते हैं, जिसमें कि कुछ ऐसी नसें हैं जिनको हम लोग बिजली के करंट से उसको देते हैं, जिससे कि वो व्यक्ति को आराम मिलता है। कभी कभी Migraine में सबसे बड़ी परेशानी ये है कि जिसको Migraine बार बार होता है वो अपना रूप बिगाड़ लेता है और रूप बिगाड़ के वो क्रॉनिक Migraine हो जाता है। उसका इलाज बहुत मुश्किल होता है। उसके लिए आपको किसी स्पेशलिस्ट डॉक्टर के पास ही जाना पड़ेगा। और उसमें एक और नई विधि शुरू हुई है जिसको कि हम लोग इंजेक्शन बोटॉक्स कहते हैं, और वो एक बोटुलिनम टॉक्सिन दवा होती है जो कि एक बैक्टीरिया से निकलती है। उसको हम लोग दिमाग के ये सर के हर एक विभिन्न अंगों में इंजेक्ट करते हैं, जिससे कि वो उसको आराम मिलता है। ये नई नई कारण इसमें लगातार हो रहे हैं, क्योंकि ये बीमारी Migraine की बीमारी ऐसी है कि व्यक्ति के जीवन को, विशेषकर स्त्रियों को, इससे इतनी ज़्यादा पीड़ित हो जाती हैं। और ख़ासकर हमारे समाज में जिसमें कि स्त्री को घर का भी काम करना है, बाहर का भी काम करना है, बच्चों को भी पढ़ाना है, इतना तनावग्रस्त रहता है, उनको अगर Migraine होता है तो उनके लिए जीवन में बहुत बड़ी समस्या होती है। उनके लिए इलाज बहुत ही आवश्यक हो जाता है। और उससे ज़्यादा इलाज परिवार वालों को ये समझना चाहिए कि हमारी इस घर में हमारी बहन है या पत्नी है या माँ है, उसको Migraine अगर हो तो उसको आराम की तुरंत ज़रूरत होती है, क्योंकि प्रायः अगर वो शुरू में ही आराम कर लें 15 मिनट तो वो सर दर्द ठीक हो जाता है। तो इस तरह से सर दर्द का इलाज है, बहुत कॉमन बीमारी है और इसका इलाज इस समय सफलतापूर्वक किया जा सकता है अगर उसका निश्चित कारण पता चल जाए तो। Migraine एक ऐसी बीमारी है जो कि दुर्भाग्यवश 40% पॉपुलेशन में है और ये स्त्रियों में ज़्यादा होती है। इसका अभी तक एग्जैक्ट कारण तो नहीं पता चला, लेकिन इसका जो लक्षण है वो बड़ा स्पष्ट होता है। जो व्यक्ति होता है उसको ये सर दर्द होने लगता है। वो हो सकता है कि आधे सर पे हो, जिसको हम लोग आधकपारी बोलते हैं या आधी सीसी बोलते हैं, या सामने दिमाग के हिस्से पे हो। लेकिन ये दर्द धीरे धीरे शुरू होता है और बढ़ते बढ़ते बहुत तेज़ हो जाता है और इतना तेज़ हो सकता है कि व्यक्ति को अपना काम छोड़ना पड़े। जब अधिक हो जाता है तो इसके साथ उल्टी मचली शुरू हो जाती है और ये तब तक नहीं जाता जब तक कि व्यक्ति को आराम न मिले या सो न जाए या किसी बंद अंधेरे कमरे में थोड़ी देर आराम न कर ले। कुछ ऐसे Migraine होते हैं जिसमें कि व्यक्ति को Migraine के पहले पता चल जाता है कि उसको Migraine होने वाला है और वो जैसे कि आँख के सामने अंधेरा होता है, या आँख के सामने लाल हरी रोशनी चमकती है, या कभी उसको अजीब सी जमाइयाँ आने लगती हैं, तो व्यक्ति को समझ में आ जाता है कि ये हमें Migraine, वो पहचान जाता है कि अब हमें Migraine का सरदर्द होगा। तीसरी बड़ी बात ये होती है कि ये जो दर्द होता है ये Migraine का किसी कारण से शुरू होता है। कारण मतलब कुछ ऐसी चीज़ होती है जिससे कि व्यक्ति को पता रहता है या पता चल जाता है कि हमने ये किया तो हमें सरदर्द हो जाएगा। उसका सबसे बड़ा कारण होता है धूप में जाना। वो व्यक्ति स्कूल एज से ही धूप में जाता है और उसको सरदर्द हो जाता है, या नींद न आने से हो जाता है, या व्रत करने से हो जाता है, कभी कभी नहाने धोने से हो जाता है, कुछ लोग मीठी चीज़ खाते हैं उससे हो जाता है, कुछ भोजन के सेवन जिसमें कि चाइनीज़ फूड होता है, अजीनोमोटो, उसको खाने से होता है, या चीज़ खाने से हो जाता है। तो प्रत्येक व्यक्ति को ये ट्रिगरिंग फैक्टर इसको हम लोग बोलते हैं, ये अलग अलग होता है। स्त्रियों में कभी कभी मासिक समय के समय हो जाता है। तो ये एक बहुत ही अजीब सी चीज़ होती है इसमें कि व्यक्ति को पता है कि हमें ये अगर हमने किया तो हमको सरदर्द हो जाए। कुछ लोग बंद कमरे में हो जाता है, बंद गाड़ी में हो जाता है, कुछ लोगों को एसी में हो जाता है। तो अगर आपको एक पता चल गया कि इन्हीं तरह से दर्द हो रहा है तो इसको हम लोग हमेशा Migraine का ट्रिगरिंग फैक्टर समझते हैं और उसका सबसे बड़ा इलाज वही होता है कि उन चीज़ों को हम बचाएं। क्योंकि मैंने बताया कि Migraine लेडीज़ में होता है और लेडीज़ व्रत बहुत करती हैं या मुसलमान लोग रोज़ा रखते हैं, तो वो एक व्रत Migraine का बहुत बड़ा कारण होता है। और उनको हम लोग हमेशा राय देते हैं कि आप लोग व्रत नहीं किया करिए या रोज़ा न रखा करें। उनको रोज़ा नहीं रखना चाहिए, व्रत नहीं रखना चाहिए, क्योंकि उससे उनका दर्द उभर जाता है। जी, एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि प्रायः ये बीमारी पारिवारिक हो, तो हमेशा आप किसी को Migraine बताएं तो आप पूछे परिवार में तो ज़रूर पता चलेगा कि कुछ लोगों को ये उसी तरह की बीमारी हो रही है और उन सबको सर दर्द होता है। जो प्राइमरी headache होते हैं जिसमें कि कारण नहीं पता चलता, उसका सबसे महत्वपूर्ण और कॉमन कारण है Migraine. एक और तरह का Migraine जैसा ही बीमारी होती है जिसको हम लोग क्लस्टर headache बोलते हैं। क्लस्टर headache में इसका नाम क्लस्टर है, मतलब कि headache के कई दौरे पड़ते हैं और कई दिनों तक पड़ते हैं। ये headache दूसरी तरह होता है। Migraine का अटैक धीरे धीरे शुरू होता है, ये अटैक एकाएक शुरू हो जाता है। व्यक्ति एकदम नॉर्मल रहता है और एकाएक उसको बहुत तेज़ सर दर्द हो जाता है और वो दर्द आँख के चारों तरफ होता है और इतना तेज़ होता है कि वो व्यक्ति बिस्तर पर नहीं रह पाएगा। वो बिस्तर से उठ के चलकर टहलकदमी करने लगता है, आँख से पानी आने लगता है, आँख लाल हो जाती है और 1-1.5 घंटे में प्राय वो दर्द स्वतः समाप्त हो जाता है और उस व्यक्ति को उस तरह का दर्द पहले कभी नहीं होता और वो लगातार 4-5 बार या 7 दिन तक होता है और फिर कुछ समय तक बिल्कुल शांत हो जाता है, उसके बाद फिर दोबारा हो जाता है। इसकी भी दवाएं हैं, इसकी बहुत अच्छी दवाएं हैं।
लेकिन हमेशा याद रखना चाहिए कि इस तरह का सर दर्द जो है प्रायः कुछ ब्रेन ट्यूमर्स में भी होता है। तो अगर किसी को क्लस्टर headache है या डॉक्टर कहता है कि आपको क्लस्टर headache है, तो उसको ज़रूर अपना MRI या इस तरह की कोई जांच करा ली चाहिए कि कोई दूसरा कारण तो नहीं है जिसमें कि क्लस्टर जैसी बीमारी हो। sinus का सिर दर्द साइनसाइटिस की वजह से होता है। हमारे नाक के चारों ओर sinus होते हैं, हवा के एयर sinus होते हैं जब हवा भरी होती है, और उन sinus में जब रुकाव आ जाता है तो उसका sinus का सर दर्द होता है। लेकिन sinus का दर्द इतना कॉमन नहीं है जितना कि Migraine है। और प्रायः देखा गया है कि लोग Migraine का जो उसको पेशेंट होता है वो सबसे पहले आँख वाले के पास जाता है और एक चश्मा चढ़ा देता है, फिर उसके बाद ENT वाले के पास जाता है, वो कहता है साइनसाइटिस है, वो sinus का इलाज कर देता है और वो इस तरह से भटकता रहता है, उसका कारण दूर नहीं होता। लेकिन जो sinus जिसको बीमारी होती है उसको इस अजीब एक निश्चित लक्षण होते हैं, और वो लक्षण होते हैं कि वो सरदर्द एक sinus जहाँ पे होता है वहीं होता है। तो sinus हमारे ऊपर भौं के ऊपर है, नाक के दोनों ओर है, तो वो दर्द वहाँ पे सीमित होता है, नंबर एक। नंबर दो, दर्द वो प्रायः दिन चढ़ता है तो बढ़ता है, फिर ठीक हो जाता है। और इसके साथ कुछ उसको नाक के भी लक्षण होते हैं कि नाक बहने लगती है या नाक में बंद हो जाती है या कान बंद हो जाता है। और जब अगर डॉक्टर देखते हैं तो वो sinus को अगर छुएंगे तो वो भीषण दर्द होता है, जिसको हम लोग टेंडरनेस बोलते हैं। तो sinus का बीमारी होती ज़रूर है, लेकिन इतनी नहीं है जितनी कि Migraine या दूसरी बीमारी है। सर दर्द रोकने के उपाय वही है, उसके कारण अगर रोके जाए तो कारण दर्द रुक जाता है। जैसे Migraine है तो Migraine में दो तरह के दवाएं होती हैं। कुछ दवाएं ऐसी होती हैं जो कि अटैक होने पे होती है और कुछ उसको रोकने के लिए होती है। उनकी अलग अलग तरह की दवाएं होती हैं, उनकी मात्राएं अलग होती है। अगर आपके पास कोई गंभीर बीमारी है जिसको सेकेंडरी headache कहेंगे, तब तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाके वो डॉक्टर से दवा लेना चाहिए, न कि अपना इलाज करना चाहिए। तो इसको रोकने का उपाय यही है कि अगर जो मैंने आपको बताया जो खतरे की घंटियाँ वाले उन दर्द है तो वो आपको डॉक्टर के पास तुरंत जाना चाहिए। अन्यथा आप अगर आपको एक या दो बार दर्द होता है तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर महीने में 4 या 5 बार दर्द हो रहा है, इसका मतलब कि आपको किसी डॉक्टर से तुरंत संपर्क करना चाहिए और उस दर्द का कारण पता करना चाहिए। सरदर्द है जो खतरनाक सरदर्द है, उसको हमें ध्यान रखना है। उसका सबसे बड़ा पहला है कि उम्र। अगर व्यक्ति की उम्र 50 से अधिक है और उसको सरदर्द हो रहा है तो उसको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। दूसरा, अगर ऐसा दर्द है जो जीवन में कभी ना हुआ हो या पहली बार हुआ हो तो उसको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अगर दर्द के साथ उल्टी हो रही है या बदहोशी हो रही है या मिर्गी जैसे झटके आ रहे हैं, तब भी आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अगर आपको दर्द के साथ बुखार हो रहा है तो भी आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। तो ये ऐसी चीज़ें हैं जिसको, या कभी आदमी सो रहा है और दर्द के बारे में नींद से उठ गया हो, इसका मतलब जरूर कोई भीषण दर्द है और इसका तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए।